मेरे प्रीवक्तों मैं आज आप लोगों को बताना चाहता हूं कि भगवान स्री कृष्ण ने दौरका को क्यों बसाया था दौरका में जाकर के क्यों रहे थे भगवान स्री कृष्ण ने मतुरा को क्यों छोड़ा था शाथियों भगवान स्री कृष्ण ने जिस समय कंस का जरासंद ren report अपने दामान्द का बदला लेने कि उद्धेश से भगवान स्री क chuckles को मारना चाहता था जरासंद और जरासंद ने एक दुबार नहीं traitor बार आक्रमर्न किया थह मारी पिरजा सुख सांती का अनुभव करने लगती है तब तब जरासंद हमारे उपर आक्रमल कर देता है लेकिन दुस्मनी जरासंद की मेरे से हमारी पिरजा से नहीं है लेकिन इसका खामयाजा मेरी पिरजा को भोगना पड़ता है और राजा का ये करतब भी होता है राजा को हमे उन्होंने सोचा था अब इस नगर को छोड़ देना ही उचित है क्योंकि हमारे जरासंद की लड़ाई की बज़े से हमारी पुत्र तुलिप्रजा पिस रही है हमारी प्रजा के जीवन में हमेशा खलल आते रहते हैं सुक्काई अनुभब करी नहीं पाते हैं हमेशा योद से जूचते रहते हैं और भक्तो यह बास सच भी है आज भी आप लोग देख लीजिए अगर हमारे भारत देश का युद्ध किसी दूसरे देश से युद्ध नहीं होता तो आज हम किस प्रगति के मार्क पर खड़े होते कलपना भी हम नहीं कर सकते आज युक्रेन की क्या दस कर रहे हैं एक दूसरे से उद्ध में विजय करने के लिए साथियों जो पैसा आज हम युद्ध करने के उद्धेश से अपने जबानों पर अस्त्रसस्त्रों पर खर्च कर रहे हैं तमाम मिसालें खरीद रहे हैं साथियों अगर उस पैसे को हम अपने देश के गरीबों पर पर खर्च करें तो हमारे देश में घरीव ढूड़े नहीं मिलेगा हमारे देश में जूतों पर पौलिश करने बाला ब्यक्ती भी चार पईया की गाड़ी से चलेगा मेरे भाई लेकिन भगवान स्री कृष्ण ने इस वर बिचार किया था लेकिन आज के नेता बिचार नहीं करते हैं जरासंद ने हमारे मतुरा पर एक बार नहीं सत्रे वारा क्रमण किया है अभी अठार में बार की फे तयारी कर रहा है हमारे मतुरा बासियों को तो जीवन युद्मी नि बसाया था और सब को लेकर के द्वार का में चले गए थे और आप लोग सभी जानते हैं द्वार का दूसरा स्वर्ग कही जाती है साथियों भगवान स्री कृष्ण ने मतुराव के वले से उद्धिश से छोड़ा था अपनी प्रजाव को दुखी नहीं देखना चाहते थे प्रजाव को सुकी करने के उद्धिश से भगवान स्री कृष्ण मतुराव को छोड़ करके दुवार का में वसे थे हर हर महादेब ओम नमो भगवते वास्तिवाए